हम देख रहे हैं Daily Market Review, निफ्टी और बैंक निफ्टी का परफॉर्मेंस कैसा रहा आज के दिन, हम जानने की कोशिश करेंगे टेक्निकल चार्ट की हेल्प से। नमस्कार, मैं जीत सिंह स्वागत करता हूं आपके चैनल Thakur Capital में। अगर देखा जाए तो निफ्टी में आज एक स्ट्रेंथ दिखा और निफ्टी 112 पॉइंट प्लस रहा। हम लोग समझने की कोशिश करते हैं Dow Theory के हिसाब, हिसाब से चल रहा है कि नहीं निफ्टी और उसको स्टैब्लिश कर रहा है कि नहीं। एक देखें तो प्रॉपरली एक लोअर लो बनाया है निफ्टी ने, आर्ली कैंडल्स पे हम लोग देख रहे हैं, ये टाइम फ्रेम पे एक घंटे का एक कैंडल है, एक घंटे पे बायर सेलर क्या कर रहे हैं वो समझने की कोशिश कर रहे हैं हम। तो यहाँ पे देखिए, एक तो ये लोअर लो बनाया था, इस हाई से नया, नया छोटा हाई था तो यहाँ पे लोअर हाई, और ये एक लोअर लो बनाया था, इस लो से नीचे एक ब्रेक किया था, नया लो बनाया था, फ्रेश लो। और उसके बाद आज निफ्टी में एक स्ट्रेंथ दिखा और निफ्टी ने जो प्रीवियस, जो प्रीवियस हाई था वहां तक एक ये कह सकते हैं छलांग लगाई है और वहां पे उसको ब्रेक करने की कोशिश की है, मगर हम ये नहीं कहेंगे कि इसको प्रॉपरली ब्रेक किया है। निफ्टी अब यहाँ से एक छोटा सा रिट्रेसमेंट ले और यहाँ पे एक हायर लो स्टैब्लिश करे, मतलब इस लो को ब्रेक ना करे, हायर लो स्टैब्लिश करे, तो वहां से हम एक बाइंग पोजीशन निफ्टी में बनाता हुआ देख सकते हैं। मतलब एक प्रॉपरली लो बनाया है, एक हाई बनाने की कोशिश की और इस हाई के बाद एक लो, एक हायर लो यहाँ पे स्टैब्लिश हो कहीं पे भी, उसके बाद हम कोशिश करेंगे कि नई अपॉर्चुनिटी बाइंग साइड देखने की निफ्टी में भी और बैंक निफ्टी में भी। ये हम बात कर रहे हैं आर्ली कैंडल्स पे। उसी तरीके से देखें तो यहाँ पे 50% का भी रिट्रेसमेंट आ सकता है, 0.61% का रिट्रेसमेंट आ सकता है। देखते हैं निफ्टी रिट्रेसमेंट लेता कहाँ है। ये बात हो गई आर्ली कैंडल्स पे। डेली चार्ट्स हम लोग देखें तो डेली चार्ट्स पे प्रॉपरली एक निफ्टी ने बुलिश साइन दिखाया है और एक बहुत तगड़े तरीके से गैप अप ओपनिंग की है। यहाँ पे देखा जाए तो पहले जो क्लोजिंग थी वो थी 15,722 और अभी जो क्लोज किया है, आज की जो ओपनिंग थी वो थी पंद्रह हज़ार सात सौ तिरानवे, नाइन्टी थ्री। तो ये देख सकते हैं कि यहाँ पे मॉर्निंग में सत्तर point, seventy point gap up मतलब प्लस रहा, गैप अप ओपनिंग रही निफ्टी में, और उसके बाद 112 पॉइंट। मतलब ये देखने के लिए हमको मिलता है कि जहां पे आज हाई था उस हाई पे ही निफ्टी ने क्लोजिंग की है। मतलब बायर बहुत ही एग्रेसिव रहे हैं, वो बिल्कुल भी निफ्टी को नीचे नहीं आने दे रहे हैं। यहाँ पे हमको ये देख, ये समझ में आता है। एक छोटा सा यहाँ पे कहीं ना कहीं हायर लो स्टैब्लिश हो तो हम लोग निफ्टी में कंफर्म करके एक बाइंग साइड की पोजीशन देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए वीकली चार्ट्स में तो इस वीक में प्रॉपरली आप देख सकते हैं कि एक बहुत ही अच्छा Bullish Harami Pattern, candlestick pattern को कहा जाता है, जिस तरीके का एक फॉर्म हो रहा है यहाँ पे पैंडल, मतलब एक गैप ओपनिंग के बाद in, in between candles open हुए हैं और यहाँ से एक बुलिश साइन हमको दिखता है निफ्टी में वीकली चार्ट्स में। मंथली चार्ट में देखें तो मंथली चार्ट में प्रॉपरली अप ट्रेंडिंग है निफ्टी। बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी ने भी आर्ली कैंडल्स पे ऐसे ही कुछ नज़ारा दिखाया है हमको। देखें तो प्रॉपरली लोअर लो बनाया है, यहाँ पे एक, एक रजिस्टेंस ली है। इस रजिस्टेंस को अगर ब्रेक करके, इस रजिस्टेंस को प्रॉपरली ब्रेक करके एक हायर लो स्टैब्लिश करता है अगर बैंक निफ्टी इस नियर टर्म में, अगर देखें बैंक निफ्टी तो 0.61% का रिट्रेसमेंट लेता हुआ हमको दिखा है, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं 34,900 के नज़दीक में या thirty four thirty four thousand nine fifty के नज़दीक में अगर कहीं हमको बाइंग अपॉर्चुनिटी दिखती है, अगर हायर लो स्टैब्लिश करता हुआ हमको कंफर्म करता है तो हम लोग बाइंग अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं बैंक निफ्टी में। डेली चार्ट्स में देखें तो डेली चार्ट्स में प्रॉपरली एक अप ट्रेंडिंग रहा और एक प्रॉपरली डेली चार्ट्स में हायर लो स्टैब्लिश करता हुआ दिखा है। हमने हर अपने Daily Market Review में बात की थी कि किस तरीके से बैंक निफ्टी इस लेवल को प्रॉपरली सस्टेन कर रहा है और आप देख सकते हैं इसको प्रॉपरली हायर लो स्टैब्लिश किया और ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस है कि बैंक निफ्टी अभी 35,600 ब्रेक करेगा, जिस तरीके का बुलिशनेस चार्ट्स पे बैंक निफ्टी दिखा रहा है। वीकली चार्ट्स देखें तो वीकली चार्ट में प्रॉपरली एक अप ट्रेंडिंग मूव है और एक, एक बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेंथ हमको देखने मिलता है आरएसआई से। आरएसआई अगर देखें प्रॉपरली, जैसे हम लोग आरएसआई की थ्योरी देखते हैं कि 62 है मंथली पे, 60 है प्रॉपरली, 60.84 है वीकली पे, और डेली पे अगर हम लोग देखें तो डेली पे ये 56 है और डेली पे जैसे ये 60 के ऊपर आएगा एक बहुत ही बुलिश, बुलिशनेस हमको देखने मिलेगी बैंक निफ्टी में। तो बैंक निफ्टी थोड़ा सा एग्रेसिव लग रहा है हमको चार्ट्स पे, जिस तरीके के चार्ट्स वो शो कर रहा है। यहाँ पे देखें तो प्रॉपरली एक मंथली पे भी बाइंग साइड की पोजीशन दिखती है। यहाँ पे देखें तो प्रॉपरली क्रॉसओवर है ईएमएस पे, 50 EMA, 13 EMA, 20 EMA, सब ईएमएस के ऊपर ट्रेड कर रहा है। वीकली चार्ट्स में देखें तो वीकली चार्ट में 5 ईएमए के ऊपर ट्रेड कर रहा है। मंथली चार्ट में देखें तो अपने 5 दिन के Moving Average के ऊपर ट्रेड कर रहा है। अगर बात करें हम लोग बैंक निफ्टी की तो बैंक निफ्टी डेली चार्ट्स में प्रॉपरली एक 13 EMA, 20 EMA, 5 EMA सबके ऊपर ट्रेड कर रहा है और यहाँ पे एक वीकली में भी वैसा ही सिनेरियो हमको देखने मिल रहा है। बात करें हम लोग मंथली में तो मंथली में भी वैसी ही चीज़ें हैं। एनएसई की साइट पे देखते हैं कि कौन-कौन सी कंपनियों में आज स्ट्रेंथ रहा, कौन-कौन सी कंपनी प्लस रही, कौन-कौन सी कंपनी माइनस रही और आने वाले टाइम में कौन-कौन सी कंपनी में स्ट्रेंथ दिख सकता है। देखें तो 112 पॉइंट प्लस रहा निफ्टी, 36 कंपनी प्लस रही, 14 कंपनियां माइनस रही। बढ़ने वाले शेयर्स में Hindalco, ONGC, SBI, Tata steel और कोल इंडिया रहे और गिरने वाले शेयर्स में Tech Mahindra, HDFC Life, BPCL, Doctor Reddy और ब्रिटानिया रहे। मोस्ट एक्टिव शेयर्स अगर देखें वॉल्यूम वाइज तो Adani entertainment, Route Mobile, Reliance industry, H H C L और नौकरी डॉट कॉम रहे। उसके बाद अगर देखें क्वांटिटी रेट तो Idea, H P C L, RCom, Yes Bank और सनब्रेक टैंक लिमिटेड रहे। उसके बाद अगर देखें तो एफ आई एस ने क्या किया है आज, एफ आई एस का डेटा जरूर हमको देखना चाहिए। एफ आई एस का डेटा अगर देखें तो एफ आई एस आज नेट में 338 करोड़ का नेट उन्होंने कैश में सेल किया है और डीआईएस ने, मतलब इंस्टीट्यूशनल जो म्यूचुअल फंड हाउस है, उन्होंने आज six forty seven, six forty five crore का नेट में कैश में बाइंग की है। अगर हम आपको थोड़ा सा भी stock market के बारे में समझा पा रहे हैं, बता पा रहे हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। इस Video को अपने फ्रेंड और रिलेटिव के साथ भी शेयर करें कि वो भी stock market के मूवमेंट को बेहतर तरीके से समझ सकें। नमस्कार, धन्यवाद।